गटबंदन हमारा चल रहा है उसके बिना हमारी सरकार नहीं चल पाती और आज के दिन दुरुस्ट चल रहा है इसके अंदर कोई दो राय नहीं है और आगे का क्या है आपका विचार क्योंकि आप भी अब बीजेपी वह तो देखो नहीं हम भार करने की दबाते थोड़ी हैं और फैसला जो होता है बीजेपी के अंदर वो तो चर्चा हो करके ही होता है ना तो सभी की चर्चा की राय ली जाएगी और मैं समझता हूं कि गट सर जिस तरीके से जो कांग्रिस के नेता है साब से तुनना कर देते हैं परधान मंतरी की प्रेंका गांदी कहते हैं कि रैली में जाके परधान मंतरी रोते हैं इस बयान को किस तरीके से देखते हैं परधान मंतरी पर इस तरीके की टिपनी को देखो ऐसा है कि परधान मंतरी के विप्रीत की गई है जिसने वो टिपनी की है उसको मुझी खानी पड़ी है चुनावी तोर के उपर तो मैं समझता हूं कि जो भी कुछ कह रहे हैं पार्टी कोशिश तो करती है के सा तासीन हो तो जो रास्ता जो अपना रहे हैं और वो पधान मंत्री को उल्टा सीधा करके जो अपना रहे हैं मैं नहीं समझता कि उचित है